जोते शास्त्र का हमारे जीवन पर बहुत ही जारा प्रभाव परता है यूं तो जोते शास्त्र में नव ग्रहों का अपना अलग-अलग महत्व है लेकिन शनी ग्रह का एक अलग ही महत्व होता है और कहते हैं कि शनी देव को खुश करना बहुत ही मुश्किल काम होता है लेकि जब एक बार शनी देव किसी पर महवान हो जाते हैं तो उसका घर खुश्यों से भर देते हैं। आपको बता दे कि जोती शास्त्र के अनुसार हमारे जीवन में गटने वाली हर गटना कहीं न कहीं राशियों से जुड़ी होती है। और राशियों का सीधा प्रभाव हमारे जीवन पर भी परता है। आपको बता दे कि आज शनी का सबसे बड़ा महाराशी परिवर्तन हो रहा है जिसका राश्यों पर जरूर कुछ न कुछ असर पड़ेगा जब शनी किसी राशी से निकल कर किसी दूशरी राशी में परिवर्तन करते हैं तो ये ज्योति शाष्ट्र में सबसे बड़ी और पूर्ण घंतना मानी जाती है आपको बता दे कि इस बार शनी के महा परिवर्तन से कुल 12 राशियों में से केवल सिर्फ दो राशी वालों पर इसका अच्छा परभाव पड़ेगा शनी देव इन दो राशी वाले जातकों पर महरवान हुए हैं तो चलिए आपको बताते हैं क कौन सी हैं वो दो राशियां पहला कुम्ब राशी कुम्ब राशी वालों का आने वाला समय खुशों से भरा होगा, शनी देव के राशी परिवर्तन से सबसे ज़्यादा फायदा कुम राशी वाले जात्कों को ही होनी चाहिए परिवार को पूरा साथ मिलेगा, सभी परिशानियां दूर होंगी, घर की आर्थे किस्ति मजबूत होगी, रुका हुआ पैसा निकल जाएगा दूसरा, मिथुन दाशी, मिथुन दाशी वाले जात्कों के लिए आने वाला समय सावगात ले कराएगा शनी के राशी परिवर्तन से मिथुन दाशी वालों को धन नाव होगा, आप रातो रात करोणपती भी बन सकते हैं, व्यापार में बढ़ोतरी होगी, कर्ज से छुटकारा मिलेगा, मिथुन दाशी वालों पर शनी देव खुस रहेंगे और उनकी हर इक्षा को भी पूरा क करेंगे, तो ये थी वो दो राशी जिन पर शनी देव के बिशेश किर्पा बरसने वाली है, ये दो राशियों आने वाले समय में कई समय तक भागिशारी रहेंगे, नेक्स्ट नाइन स्पेच्वल से बिनितराई के रिपोर्ट